अभिनेत्री लीना पॉल और उसके लिविन पार्टनर शेखर को करीब 10 करोड रुपे की धोखा धड़ी के मामले में मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया है लीना ने साउथ में कई फिल्में की हैं और साथ ही जॉन अब्राहम के साथ मद्रास कैफे में भी नजर आई थी मुंबई पुलिस के प्रवक्ता धनन जै कुलकरणी के अनुसार दोनों आरोपियों के पास से 137 विदेशी रिस्ट वाच दोनों गोरे गाउं के एक पॉश इलाके में रहते हैं और उनके फ्लाट और ओफिस का किराया ही कई लाक रुपे है पुलिस सूतरों के अनुसार लीना और शेखर ने पिछले डेर साल में इस राकेट के जरीय करीब 10 करोड रुपे का गोटाला किया है और पूछ ताच में कुछ और लोगों के नाम भी सामने आये हैं दोनों आरोपियों ने एक फर्जी इंवेस्टमेंट कंपनी खोल कर निवेशकों को बेहत कम समय में 10 गुना रकम देने का वादा किया था मगर जब निवेशक रसीत पर लिखी गई तारीक पर रकम लेने गए तो लीना और शेखर बहाने बनाने लगे आपको बता दें कि दोनों आरोपी लीना और शेखर ने इससे पहले तमिलनाडू में कैनरा बैंक के साथ करीब 19 करोड रुपे की धोका धड़ी की थी और उसी साल शेखर ने खुद को एक ISS अधिकारी बता कर एक रक्ती से एक प्रोजेक्ट में 76 लाख रुपे निवेश करवा लिये थे और लीना ने उस दोरान शेखर की पतनी का किरदार अदा किया था अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी निउस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई